रोजाना क्रिकेट, कबड्डी, टेनिस और फुटबॉल जैसे डेढ़ सौ गेम्स खेल के पैसे कमा सकते हैं। आईफोन, कार जैसे गिफ्ट भी जीत सकते हैं।
दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं अभिषेक। दोस्तों आज मैं बात करने वाला हूं भोजपुरी के सुपरस्टार या फिर आप कहें इंडस्ट्री का डॉन pawan singh के बारे में। जी हाँ दोस्तों, pawan singh के बारे में मैं आज बात करने वाला हूं। आपको मैं बताने वाला हूं कि कैसे चंद पैसों के लिए उन्होंने एक गलत कदम उठा लिया है। मैं मानता हूं pawan singh को मैं अच्छा मानता हूं, ऐसी बात नहीं है, मैं सभी सुपरस्टारों को अच्छा मानता हूं, हमें उनसे कोई जाते दुश्मनी नहीं है। लेकिन आज कुछ ऐसा देखने को मुझे मिला जिससे थोड़ा दुखी हूँ, और दुखी इसलिए हूँ, सभी के लिए दुखी हूँ, दुखी मैं अपने लिए नहीं हूँ। pawan singh ने एक बेटिंग ऐप, बेटिंग ऐप का प्रमोशन किया है। बेटिंग ऐप आप लोगों को नहीं पता है, अगर ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं तो उनको मैं बता दूं, बेटिंग ऐप जिसको आप बोलते हैं सट्टेबाजी वाला ऐप, बस इतना समझिए कि उसमें आप पैसे लगा के कुछ गेम्स खेलेंगे और उसके बाद आप पैसे जीतेंगे या हारेंगे। 99% आप पैसे हारेंगे ही, बस आप जीतेंगे कब? जब वो पैसे आपको बोनस वाले पैसे जो मिलेंगे उससे आप खेलेंगे तो आप जीतेंगे। लेकिन जैसे ही आप रियल मनी, अपना वाला मनी आप लगाएंगे उसमें, तो आप लगातार हारते जाएंगे। कि मैं बेटिंग नहीं करता हूँ ये श्योर है, लेकिन वो एक ब्रांड है, वो एक सुपरस्टार है भोजपुरी के, अगर वो इस तरह के ऐप्स को प्रमोशन करेंगे कुछ पैसों के लिए, ये काफ़ी गलत है। आपका क्या मानना है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। उन्होंने एक बेटिंग ऐप का प्रमोशन किया है और बाकायदा उसमें बताया है कि आप जो है इस बेटिंग ऐप को डाउनलोड कीजिए, इसमें आप क्रिकेट खेल सकते हैं, कबड्डी खेल सकते हैं, इतने सारे गेम्स खेल सकते हैं और आप पैसे जीत सकते हैं। तो उसके साथ ही साथ आप आईफोन जीत सकते हैं, कार जीत सकते हैं। इस तरह के लालच में जो उनके फ़ैन हैं, जो उनके कई सारे ऐसे फ़ैन हैं जो कि विलेज से बिलोंग करते हैं, काफ़ी सारे ऐसे फ़ैन हैं जो ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं होते हैं, ये उन्हीं के नहीं सभी के होते हैं ऐसे, वो लोग अगर इस चीज़ों को सुनेंगे, वो लगातार उस ऐप को डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करने के बाद उसमें पैसे लगाएंगे, जो उनके पास हज़ार पाँच सौ रुपये होंगे वो उसमें लगा के और वो हार जाएंगे, इसमें उनका लॉस होगा। pawan singh से ये उम्मीद नहीं थी मुझे। आज उनका ये वीडियो देख के काफ़ी दुख हुआ मुझे कि क्या इतनी पैसे की ज़रूरत हो गई है कि अब इस तरह के ऐप के प्रमोशन आप करें। आप तो कहीं भी जाएं, किसी को कुछ बोल दें, किसी का बर्थडे विश भी कर देंगे ना, तो भी आपको इतने पैसे मिल जाएंगे जितना ये ऐप आपको दे रहा होगा। इस तरह की चीज़ों को आप लोग को ज़रूर सोचना चाहिए। आप लोग एक स्टार हैं, आप लोग सुपरस्टार हैं, आप लोग जो भी कहते हैं लोग करने लगते हैं, तभी तो आपको करोड़ों रुपए मिलते हैं। इन चीज़ों को थोड़ा सोचना चाहिए। बाकी आप ऐड देख सकते हैं, यूट्यूब पर आप जैसे ही डालेंगे आपको मिल जाएगा। मैं उस ऐड या उस कंपनी का नाम लेके और उसका प्रमोशन नहीं करना चाहता हूँ, इसीलिए मैं आपको कुछ क्लिप्स दिखाया हूं, देख के और बताइए कि क्या ये चीज़ें सही है या गलत है। मैं तो मानता हूं ये पूरी तरह से गलत है, क्योंकि मैंने भी पहले, बहुत पहले इस तरह के ऐप्स मेरे पास भी प्रमोशन के लिए आए थे और मैंने उसका किया था, जो मुझे रियलाइज़ हो गया उसके बाद से मैं ज़्यादा नहीं करने लगा, बिल्कुल मतलब बंद ही कर दिया। मैं जो भी ऐप का रिव्यू वगैरह भी किया था उसको ही मैंने डिलीट कर दिया, ताकि ना वो मेरे चैनल पर रहेंगे और ना कोई उसको देख पाएगा, ना उसको कोई डाउनलोड कर पाएगा। तो बाकी यही चीज़ मैं आप लोगों को बताने के लिए आया था। मैं ज़्यादा कुछ इधर उधर की बातें नहीं करूंगा, ना मैं उनको बहुत ज़्यादा गलत बोलूँगा, क्योंकि उनका एक पर्सनल डिसीज़न है। लेकिन मैं बस अपने As a viewers, as a fan मैं उनको ये बताना चाह रहा था कि भाई ये गलत है, ये नहीं करना चाहिए था आपको, बस इतना ही बताना चाहूँगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को पता चल पाए। जितना उस वीडियो का व्यूज़ जाता है उतना इस वीडियो का व्यूज़ पहुंचा दिए ताकि उनके डाउनलोड ज़्यादा ना हो और बाकी लोगों के पैसे बच जाएं। मिलता हूं एक नई वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद।